मैंडेट थोड़ा सरप्राइजिंग था और बाजार जो अनुमान लगाकर चल रहा था उससे तो काफ़ी कम मैंडेट यहाँ पर BJP को मिलता हुआ नजर आया, लेकिन NDA अलायंस यहाँ पर बनते हुए दिखाई दी, लगातार तीसरी बार हैट्रिक लगा। आ, लेकिन डिम्पी, आ, जो अनुमान करे थे, जैसा कि शो की शुरुआत में हमने बताया था कि यहाँ से विजन नहीं मिल पा रहा है, क्लैरिटी नहीं मिल पा रही है अभी भी, और आ, क्या ये दिक्कत अभी भी आगे बाजार में आ, जारी रहेगी? क्योंकि हम देख रहे हैं कि गठबंधन को लेकर अभी भी थोड़ा कंफ्यूजन है। हमारे पास जो रिपोर्टर्स की तरफ से इंफॉर्मेशन भी आ रही है कि पाँच बजे NDA की बैठक होगी और इस बीच आज इंडिया ब्लॉक भी बैठक करेगा। तो जब तक गठबंधन को लेकर, सरकार को लेकर कुछ क्लैरिटी नहीं मिलेगी, क्या बाजार में ये जो करेक्शन है, थोड़ा डर का माहौल है, ये अभी भी बना रहेगा कुछ समय तक?
चिंता तो बनी रहेगी क्योंकि आपने अभी शपथ नहीं ली और आपको पता है कि आपकी डगर ऐसी है कि अगर दूसरा आदमी भी हिम्मत करे तो आपके हाथ से छीन सकता है सारी चीज़ें। मैं एक काम आपके लिए करता हूँ, पहले मैं आपको जो हमारे प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जी, पहले उन्होंने क्या बयान दिया वो सुनाता हूँ, उसके बाद ऑपोजिशन का बयान भी सुनाता हूँ, फिर इस चर्चा को एक मिनट के बाद आगे बढ़ाएंगे। ये नंबर्स टैली आपके स्क्रीन पे चल रही है, पहले सुनाइए नरेंद्र मोदी जी ने कल क्या कहा।
1962 के बाद पहली बार कोई सरकार अपने दो कार्यकाल पूरे करने के बाद तीसरी बार वापस आई है। राज्यों में जहां भी विधानसभा के चुनाव हुए वहां पर NDA को भव्य विजय मिली है, चाहे वो अरुणाचल प्रदेश हो, आंध्र प्रदेश हो, उड़ीसा हो या फिर सिक्किम। और इन राज्यों में congress का सुपड़ा साफ हो गया है। मेरे पास डिटेल तो नहीं है, लेकिन शायद उनको जमानत बचाना भी मुश्किल हो गया होगा।
तो ये देश के प्रधानमंत्री ने अपनी बात रखी। देखिए, हम जब सीटें कम होती है ना तो कई बार क्या होता है कि बड़ी चीज़ के आगे छोटी-छोटी चीज़ों को इग्नोर करने लगते हैं। जैसे कल अगर मैं किसी भी आदमी से पूछूं कि मेरे को पाँच या आठ शेयर ऐसे बता दीजिए जो कल चले हैं, तो शायद ही किसी के पास नाम होंगे। हाँ, टूटने वाले नाम अमूमन सबके पास हो सकते हैं। ये ह्यूमन नेचर है कि जो फ्लो हो रहा होता है हम सिर्फ वही चेक करते हैं, जहाँ फ्लो नहीं होता उस चीज़ को चेक ही नहीं करते। तो अंदर की बात यही है जो मोदी जी खुद बता रहे हैं कि थर्ड बार का अटैम्प्ट है ये वापस NDA का आना, ये अपने आप में बड़ी बात है इस देश के अंदर। पॉलिसी पैरालिसिस नहीं होगा अगर यही वापस चलते हैं तो। दूसरा पॉइंट, उन्होंने ये बात कहा कि कई स्टेट्स हमने जीती हैं बाकायदा, और ये बात सच है कि कई स्टेट्स उन्होंने जीती हैं जिसमें से उड़ीसा एक है, और कई जगहों पर इनके परफॉर्मेंस में बहुत डेंटिंग लग सकता है लेकिन वहाँ पे नहीं भी हुआ। तो थोड़ा पॉजिटिव भी देखना चाहिए, और मेरे को लग रहा है मार्केट पॉजिटिव नेगेटिव दोनों को प्ले करेगा। INDIA Alliance के जो मुखिया हैं राहुल गांधी जी, एक बार उनको भी सुनते हैं वो क्या कह रहे हैं।
पार्टी के सब नेताओं ने दो तीन चीजें की। सबसे पहले हमने India गठबंधन के पार्टनर्स की रिस्पेक्ट की, उनकी जो विशेष थी उनको हमने साथ लिया और आपने देखा होगा कि जहां भी गठबंधन लड़ा हम एक होके लड़े। दूसरी बात, congress पार्टी ने क्लैरिटी से हिंदुस्तान को एक नया विजन दे दिया है, pro poor vision, pro production vision Hindustan को India गठबंधन ने साफ दे दिया है।
अलायंस की तरफ से भी ये बात हुई है कि देखिए हमने भी अच्छे से परफॉर्मेंस दिया है तो इसलिए हमको भी मौका दिया जा सकता है। अब इसी मौके पे ही मैं चर्चा शुरू कर रहा हूँ, इसलिए मैंने दोनों बाइट्स आपको सुनवाई हैं। अब आप देखिए, पहले तो सबसे इंपॉर्टेंट ये होगा कि जल्दी जल्दी सरकार को बनाना होगा, क्योंकि टूट फूट हो सकती है, कोई भी आदमी इधर से उधर जा सकता है, बार्गेनिंग पावर बढ़ेगी, हॉर्स ट्रेडिंग बढ़ सकती है। तो सरकार जितनी जल्दी बनेगी सबसे पहले तो उसी पे मैटर करता है। और मेरे को लग रहा है कि आज शाम को जो चार बजे की बैठक हो रही है NDA की, चार बजे बैठक होगी, उसमें मोटा मोटी ये फाइनल हो जाएगा और उसका डेट वेट भी आपको पता लग जाएंगे कब शपथ समारोह हो रहा है और सब हो रहा है। क्योंकि एक बार सरकार बन गई तो आपके पास पावर आ जाती है, जब पावर आपके पास आ जाती है तो फिर आप बहुत अच्छे से मैनेज कर लेते हो। तो ये एक पहला पॉइंट है कि जल्दी जल्दी सरकार बने। दूसरा, ये जो दोनों पार्टीज़ के साथ में जुड़ेंगे, खासकर टीडीपी और नीतीश कुमार जी, अगर ये दोनों साथ में रहते हैं, अभी तक तो उन्होंने बयान दिया है कि साथ में ही है, तो ये कितना टफ बार्गेनर है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। हालांकि बाजार इतनी क्लोजली चेक नहीं करेगा, बाजार तो सिर्फ ये देखेगा अच्छा मोदी जी आ गए, मोदी जी की बॉडी बॉडी लैंग्वेज ठीक है, पॉलिसी के लिए ठीक है, आरबीआई का फैसले आ रहे हैं बढ़िया से, सब कुछ वैसा ही फील हो रहा है, बाजार भूल भी जाएगा इस चीज़ को। तो ये छोटा सा पॉइंट है सिर्फ नोटिस करने का, लेकिन ये बहुत बारीक पॉइंट है, बस आपको यही ध्यान रखना है। जब तक शपथ ग्रहण समारोह नहीं होता हल्का सा डर और भय मार्केट के अंदर बना रहेगा। एक बार हो गया तो एक राउंड का वो डर भी खत्म हो जाएगा, क्योंकि सरकार में आने के बाद ज़्यादातर लोग कंपाइल हो जाते हैं, उसी के साथ ही रहे, और सरकार से पंगा अमूमन कोई लेता नहीं है। तो ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो मोटा मोटी विश्लेषण के तौर पर रख रहे हैं। अब आगे बढ़ते हैं, मयूर पारेख हमारे साथ जुड़ चुके हैं, राजनीतिक विशेषज्ञ हैं। मयूर भाई बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच. बस एक ही क्वेश्चन में मैं आपसे ये पूरी जानकारी लेना चाहता हूँ। कल सीटों की टैली पूरी हो गई है, ये बात तय है कि आ, मोदी जी वापस शपथ ले सकते हैं, अभी तक तो ये पता है। अगर ले लेते हैं तो ये धीरे धीरे डर कम हो जाएगा कि सरकार में टूट फूट हो जाएगी, वापस आएगी नहीं आएगी। एक बार शपथ होने के बाद तो ये कम हो जाएगा ना।
हाँ, एक बात देखिए तय है, ये कोई पहली बार नहीं है कि भारत में NDA की सरकार बनी हो। इससे पहले हमने तीन टर्म तक कोलेशन गवर्नमेंट देखी है। एक गवर्नमेंट हमने देखी थी जो अटल बिहारी वाजपेयी ने कोलेशन में बनाई थी, उसके बाद मनमोहन सिंह जी ने यूपीए वन और यूपीए टू चलाई थी, दोनों ही कोलेशन की गवर्नमेंट थी। और इन तीनों गवर्नमेंट में मार्केट ने भी प्रोग्रेस किया था, इकोनॉमी ने भी प्रोग्रेस किया था और इंडस्ट्री ने भी प्रोग्रेस किया था। हाँ, पॉलिटिकल खबरें आती रहती हैं तो मार्केट में थोड़ा उतार चढ़ाव चलते रहता है। देखिए, एक बहुत बड़ी बात जो कि हमें यहाँ पर अंडरलाइन करके देखनी चाहिए, वो ये देखना चाहिए कि NDA ने आखिरकार कितने बड़े ऐसे दल हैं जिनके पास ज्यादा सीटें हों। तो सिर्फ दो दल हैं, पहला दल बचता है नीतीश कुमार का और दूसरा है आंध्र प्रदेश टीडीपी का, जेडीयू टीडीपी। इन दोनों पार्टी के अलावा अगर आप देखें तो सीधे नीचे पाँच सीट जो है चिराग पासवान ने जीती है और छह सीट शिवसेना एकनाथ शिंदे ने जीती है। उसके अलावा जितने भी हैं उन्होंने एक दो एक दो सीटें जीती है। तो कुल मिलाकर अगर आप ध्यान से देखें तो चलाने में, सरकार चलाने में बहुत बड़ा झमेला नहीं है। बार्गेनिंग होगी तो दो नेताओं के साथ में बार्गेनिंग होनी है और इसीलिए सरकार, जैसा आपने कहा, सरकार जितनी जल्दी बन जाए बेहतर है और मुझे लगता नहीं है कि बहुत बड़े हिचकोले आएंगे।
हमें हमारे साथ जुड़ने के लिए और आप के साथ हम बीच-बीच में संपर्क करते रहेंगे क्योंकि देखना होगा काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट यहाँ पर होते हुए दिखाई देंगे आने वाले समय में, तो देखना होगा क्या कुछ यहाँ पर डेवलपमेंट हो रहे हैं। लेकिन अभी का फिलहाल जो सिनेरियो बन रहा है उसमें यही समझ में आ रहा है कि जल्द से जल्द यहाँ पर सरकार बनना ज़रूरी है। दोनों ही पार्टियां बैठक कर रही हैं, अब देखना होगा शाम तक क्या कुछ निकल कर आता है। लेकिन चलिए अब वापस से बाजार पर लौटते हैं और मार्केट की बात करें तो कल हमने एफआईएस की तरफ से भी भारी बिकवाली देखी, 12,436 करोड़ की बिकवाली एफआईएस करके गए। जैसा कि डिम्पी भी बता रहे थे कि पहले ही आ, उन्होंने आ, उनकी पोजीशन कम ही थी और कल जिस तरीके से मैंडेट आ रहा था उसके बाद हमने और भी ज़्यादा बिकवाली उनकी तरफ से होते हुए देखी।